हीटर के कॉमेंग पर अबशेक मलहान ने दिया ये एपिक रिपलाए कहां मैं एक्सपोस हो गया लल बिग बॉस ओटी टी टू फेम अबशेक मलहान और अलविश यादव अपनी चुल्डरगी नेगेटिव पियार कॉंट्रोवर्सी के चलते लगतार लाइम लाइट में बने अलविश यादव के खिलाफ ये जो भी हेट फलाई जा रही है और नेगेटिव कॉंट्रोवर्सी कराई जा रही है वो कोई और नहीं बल्कि अब शेक मलहान ही करा रहे हैं जबकि अब शेक मलहान इस बात पर काफी ज्यादा बार सफाई दे चुके हैं कि इन सब में उनका कोई भी आत नहीं है जैसे कि आप सर्वि को पता है अब शेक भी कितने ज़्यादा सरकास्टिक है ये तो हमें शो के अंदर और बाहर देखने को मिली गया था अब शेख के रिप्लाइज भी काफी ज़्यादा सेविज वाले होते हैं अब शेक को अब हाल ही में काफी ज्यादा कॉमेंट करके उन्हें टार्गेट करने की कोशिश भी की गई सभी फैंस का कहना है कि अब अब शेक एक्सपोस हो चुके है अलविश आर्मी लगतार अब शेक के ऊपर इल्जाम पर इल्जाम भी लगाती हुई नज़र आ रही है अब शेक ने एक पोस्ट अपने इंस्टेग्राम अकाउंट पर डाली थी जिस पर भी अलविश आर्मी बढ़क गई और उनके ऊपर लगतार उन्हें टार्गेट करते हुए नज़र आये की यूजर ने कॉमेंट करते हुए लिखा अब शेक पन ऋब करते हैं अब शेक ने काफी सेविच रुपलाइज दिया अब शेक ने लिखा है मैं तो डर गया याँ सियाईडि एक्सपोस साथ ही में अवशेक ने लाफिंग एमोजी भी शेयर किया है जैसे कि आप सभी को पता है अवशेक ऐसे ही सेवच रिप्लाइस देते हैं सारे हेटर्स को और ये सारी चीजे अभी जो है थमने का नाम नहीं ले रही है कल इस बात पर और भी बड़े खुलासे हुए थे और नेगिटिव पियार किस से करवाई गई है ये बात भी सामने आई है और उसे कितने पैसे दियेगा ये बात भी कल खुल कर सामने आई वेल इसमें अगला नया मोड तभी आएगा जब अलविश यादफ की तरफ से इस पर कोई भी रियाक्शन या फिर कोई भी प्रतिक्रियाद देखने को मिलेगी अलविश यादफ के व्लॉक का फैन्स काफी बेसाबरी से इंतिजार करते हैं क्योंकि अलविश यादफ लगतार अपने व्लॉक्स में कुछ ना कुछ नया हिंट इस कॉंटोवर्सी पर देते हुए नजर आते हैं आप फान्स इंतजार कर रहे हैं अलवस श्यादफ की रिप्लाई का अब इशेक के इस कॉमेंट पर विल आपका इस अपडेट के बारे में क्या कुछ है कहना हमें कॉमेंट्स में ज़रूर बताए ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें